कई बार ऐसा होता है जब हम विशेष तौर से बात करें बीज उत्पादन कार्यक्रम ले रहे हैं, ऐसे में बीज की जो उत्पादित फसल है, जो हमारे पास उत्पाद आ रहा है, उसकी गुणवत्ता की हम बात करते हैं कि वो बहुत अच्छा होना चाहिए, लेकिन कई बार खेत में अलग-अलग तरीके के पौधे आते हैं, क्या वो हमारी गुणवत्ता को असर डालते हैं? क्या उससे हमारी गुणवत्ता प्रभावित होती है और अगर होती है तो उसका किस तरीके से हमें सामना करना चाहिए या निदान करना चाहिए?
बाजरे के बीज उत्पादन में आपने जो बताया कि खेत में अलग अलग तरीके के पौधे दिखाई देने लग जाते हैं बीज उत्पादन वाले फील्ड में या खेत में, तो उसके लिए हमारे एक विशेष रूप से जो होता है वो एक रोगिंग जिसको अपन बोलते हैं कि बीज उत्पादन कार्यक्रम जो ले रहे हैं उसमें कंटिन्यूअस लगातार अपन को जब तक कि वो पक नहीं जाए तब तक अपन को रोगिंग करते रहना चाहिए। कि आपका बीज का उत्पादन कार्यक्रम ले रहे हैं उसमें जो ऑफ टाइप प्लांट हैं, जो अलग हटके पौधे हैं, उनको आप समय पे ही निकाल दें, परागण बने उससे पहले ही उनको हटा दें ताकि परफेक्ट रोगिंग हो जाएगी और बीज उत्पादन कार्यक्रम में आपके बीज की गुणवत्ता भी बनी रहेगी। इसके साथ साथ में विशेष रूप से जो अपन को ध्यान रखना है कि मेल स्टाइल लाइन जो है, जो मादा लाइन है जिसपे कि अपन को संकर बीज प्राप्त होगा, उस लाइन में भी अपन को पोलन सेडर मिल सकते हैं। यानी कि पोलन सेडर का मतलब हुआ कि उसमें भी किसी सिट्टे को देखोगे तो किसी में परागण बन सकते हैं। वो इसलिए बनते हैं कि जब ए लाइन को बी लाइन से अपन क्रॉस करा रहे होते हैं तो कहीं न कहीं बी लाइन का कंटेमिनेशन या उसमें मिश्रण होने के चांसेस रहते हैं। तो बी लाइन का बीज अगर ए लाइन में कहीं मिल गया और इसमें अगर 10-20 दाने आ गए तो वो जो पौधे होंगे उनमें आपके परागण बनेंगे और उन परागण बनने वाले पौधों को जो उनमें पोलन सेडर पौधे कहते हैं उनको भी हटाना बहुत ही आवश्यक है।